तो हेलो मैं राइडर फैमिली। दोस्तों, अगर आप भी 2024 में नए साल पर एक नई बाइक परचेज करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी तीन न्यू लॉन्च बाइकों के बारे में बताने वाला हूं जो इसी महीने दिसंबर में लॉन्च हुई है और ये तीनों ही बाइक बहुत ही ज्यादा बेहतरीन है। तो चलिए जानते हैं वो तीनों ही बाइक कौन सी है। तो without any wasting time let get start the video. दोस्तों, अगर हम नंबर तीन पर आने वाली न्यूली लॉन्च बाइक के बारे में बात करें तो वो है अप्रिलिया की फोर फाइव सेवन। दोस्तों, इस बाइक को इसी दिसंबर के महीने में इंडिया में लॉन्च किया गया है। ये एक फुल फेयरिंग कैटेगरी की स्पोर्ट बाइक है। अगर हम बाइक के फ्रंट सेक्शन के बारे में बात करें तो बाइक के फ्रंट में ट्विन एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक के जो इंडिकेटर है वो एलईडी में देखने के लिए मिलेंगे और बाइक के रेयर में एलईडी टेल लाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। अगर हम बाइक के मीटर कंसोल के बारे में बात करें तो बाइक में पांच इंच का टीएफटी डिस्प्ले मीटर कंसोल देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि बहुत ही ज्यादा शानदार है। अगर हम बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो बाइक में चार सौ सत्तावन सीसी का liquid cool four stroke four valve parallel twin cylinder engine देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 48 पीएस की और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 45 न्यूटन मीटर की। अगर हम इस बाइक के प्राइसिंग के बारे में बात करें तो ये बाइक इंडिया में आपको चार लाख पच्चीस हजार के प्राइस पॉइंट पर अवेलेबल हो जाएगी। दोस्तों, अगर हम नंबर दो की न्यूली लॉन्च बाइक के बारे में बात करें तो वो है यामा की आर थ्री। यह भी एक बहुत ही ज्यादा बेहतरीन फुल फेयरिंग स्पोर्ट कैटेगरी की बाइक है, जिसके जो लुक है वो बहुत ही ज्यादा शानदार है। बाइक के फ्रंट में ट्विन एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक के जो इंडिकेटर है वो एलईडी में देखने के लिए मिल जाएंगे और बाइक के रेयर में एलईडी टेल लाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा और बाइक में डिजिटल मीटर कंसोल देखने के लिए मिलेगा। अगर हम बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो बाइक में 321 सीसी का liquid cool four stroke four valve engine देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 42 पीएस की और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 29 न्यूटन मीटर की। इस बाइक में आपको six speed transmission gearbox setup भी देखने के लिए मिल जाएगा। अगर हम बाइक के प्राइसिंग के बारे में बात करें तो ये बाइक इंडिया में आपको चार लाख चौसठ हजार के प्राइस पॉइंट पर अवेलेबल हो जाएगी। दोस्तों, अगर हम नंबर वन की पोजीशन पर आने वाली बाइक के बारे में बात करें तो वो है यामा की newly launch M T zero three. इस बाइक का इंतजार इंडियन टू व्हीलर मार्केट में काफी लंबे समय से किया जा रहा था, तो फाइनली इस बाइक को भी इंडिया में दिसंबर के महीने में इंडिया में लॉन्च कर दिया गया है। यह एक नेकेड स्पोर्ट कैटेगरी की बाइक है, जिसके जो लुक है वो बहुत ही ज्यादा शानदार है। बाइक के फ्रंट में ट्विन एलईडी हेडलाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। बाइक के जो इंडिकेटर है वो एलईडी में देखने के लिए मिलेंगे और बाइक के रेयर में एलईडी टेल लाइट का सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा बाइक में डिजिटल मीटर कंसोल देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि बहुत ही ज्यादा शानदार है। अगर हम बाइक के इंजन के बारे में बात करें तो बाइक में 321 सीसी का liquid cool four stroke four valve B S six engine देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 42 पीएस की और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 29 न्यूटन मीटर की। अगर हम बाइक के प्राइसिंग के बारे में बात करें तो ये बाइक इंडिया में आपको चार लाख बासठ हजार के प्राइस पॉइंट पर अवेलेबल हो जाएगी। तो दोस्तों, इन तीनों ही बाइक में से आपको कौन सी बाइक सबसे ज्यादा बढ़िया लगी है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताना ना भूलें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then bye और टेक केयर।